और कॉंग्रेस ने MP में 12 उम्मिद्वारों की एक और लेस जारी कर दी है राज़गर सीट से पूर्व सीम दिगविजे सिंग को कॉंग्रेस ने उम्मिद्वार बनाया है जबकि रतलाम सीट से पूर्व खिंद्रे मंतरी कांतिलाल भूरिया को टिकेट दिया गया इंदोर से अक्षे बम और भोपाल से और उन स्रिवास्तव को टिकेट दिया गया है कॉंग्रेस अब तक MP की 39 में से 22 सीटों पर उम्मिद्वारों के नामों का एलान कर चुकी है गुना, विदीशा, ग्वालियर, मुरैना, खंडवा और दमो सीट पर अभी सस्पेंस बर करार है पार्टी ने अब तक 5 विधाय को को टिकेट दिया है कहां से किसे चुनावी मैदान में उतारा गया ये हम आपको दिखा रही है इसके अलावा राजगर से दिगविजे सिंग को चुनावी मैदान में उतारा गया है और साथी बड़ी बात तो ये है कि अभी वी 6 सीटे ऐसी है जहां से पार्टी ने कांडिडेट घोशित नहीं किये है और इन पांच सीटों में आता है गुना, विदीशा, ग्वालियर, मुरेना, खंडवा और दमोंग तो इन 6 सीटों पर अभी भी सस्पेंस बरकरार के आखिर कौन होगा उम्मिदबार मध्यप्रदेश की कुल 29 लोग सभा की सीटे और 6 पर अभी भी कॉंग्रेस ने उम्मिदबार घोशित नहीं किये है बात करें अगर 2019 की, तो मध्यप्रदेश की बात करें अगर तो मध्यप्रदेश में अगर देखा जाए तो तमाम जितने भी प्रत्याशी है अब जोरो शोरो से प्रचार प्रसार करेंगे, गौलियर की अगर हम बात करें तो गौलियर में तीसरे चरण में चुनाव होना है मौजुदा सांसद विवेक नारायन शेजवलकर है इसके अलावा अगर देखा जाए तो प्रत्याशी बीजेपिक की तरफ से भारत सिंग कुश्वाहा को बनाया गया है अभी कॉंग्रस की तरफ से गौलियर सीट पर प्रत्याशी के नाम का एलान नहीं किया गया है और इसी तरह अगर हम गुना की बात करें तो गुना की बात करें तो साथ माई को तीसरे चरण में यहाँ पर वोट डाले जाएंगे मौजुदा सांसद कृष्ण पाल सिंग यादव है और गुना से जोतिरा देते सिंध्या को प्रत्याशी बीजेपि ने बनाया है विदीशा की अगर बात करें तो विदीशा से पूर्वबुख्य मंतरी शिवराथ सिंग्हान चुनावी मैदान में है बीजेपि की तरफ से लेकिन कॉंग्रिस की तरफ से अभी तक विदीशा से प्रत्याशी के नाम का इलान नहीं किया गया है तो ये सिलसलेवार तरीके से हम आपको बता रही है कि कौन सी सीट ऐसी है जहाँ पर अभी तक कॉंग्रेस के तरफ से प्रत्याशी के नाम का एलान नहीं किया गया लेकिन राजगर की बात करें तरफ से दिगविजे सिंग को प्रत्याशी बनाया गया है और रोडमल नागर बीजेपी के प्रत्याशी है कुछ येसी सीट जहां हम आपको दिखा भी रहे हैं कि 6 सीट पर क्यों पेच फस रहा है कई नाम एक ही सीट पर सामने आ रही है तो अभी भी चर्चा बाकी है कि आख एलान नहीं हुआ है लेकिन अगर बात करें भारती जनता पार्टी की तो भारती जनता पार्टी की तरफ से जिन 6 सीटों पर अभी तक कॉंग्रेस ने प्रत्याशी के नामों का एलान नहीं किया है वहाँ पर कर चुकी है नाम का एलान भारती जनता पार्टी दमोव भी इसमें शामिल है दमोव कि अगर बात करें तो दूसरे चरण में चुनाओ होने है 26 एपरिल को और कई ऐसे मतलब अभी भी प्रत्याशी है जिन्हें टिकेट नहीं दिया गया है तो आप देखना होगा कि आखिर किस के बीच लडाई होगी 6 सीटों पर पेच अभी भी फसा हुआ है और लगतार नामों के साथ साथ हम आपको प्रत्याशी भी दिखा रहे हैं मिलन भारगव बीजेपी के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़ गए हैं इसके अलावा हमारे साथ अभिनव बरॉलिया भी है कॉंग्रस के प्रवक्ता अभिनव जी 6 सीट पर कहां समस्या आ रही है अंकीदा जी कोई समस्या नहीं है सबसे पहले तो आपको और न्यूज रेटिंग के सभी वीवर्स को मिलन भारगव जी को भोली की बहुत बहुत शुपकामना है और मैं इतना कहना चाहूँगा कि सबसे पहली बात है कि देश और प्रदेश की जनता मत्रप्रदेश और देश की जनता चाहती है कि इस तानाशा सरकार जिसने दो करोड रोजगार नहीं दिये करमचारियों के साथ जो चला है तनखाय नहीं दिये अभी तक और जिस तरीकी से चंदा लेनी वाली पार्टी पूरे देश में प्रदेश में अब ये प्रसित हो चुकी है कि पाकिस्तान से चंदा लिया है इन्होंने मास बेशने वाली कंपनी उसे चंदा लिया है जुव सक्ता खिलाने वाली कंपनी उसे चंदा लिया है तो ये पार्टी हालत है उसे मालूम है कि विद्रों का सामना करना पड़ेगा और जो बड़ी-बड़ी बाते वो करती थी कि हमने इसको ऐसा से दिया है हमें जिक्र कर रहे हैं यहां पर जिन चैसीटों का हम जिक्र कर रहे हैं गुना विदीशा गौालियर मुरैना खंडवा और दमो क्या कॉं केंद्री नेत्रत्व के साथ चल रहा है और बराबर आप देखेंगे कि हमारे टिकेट्स जो डिक्लियर हो रहे हैं वो सूची के हिसाब से डिक्लियर हो रहे हैं गुना विदीशा गौलयर मुरैना खंडवा और दमो इन 6 सीटों पर अब तक कॉंग्रिस पार्टी ने प्रतियाशों के नामों का ऐलान नहीं किया इस बार जो बड़े दिगगत चेहरे बीजेपी ने चुनावी मैदान में उतारे क्या एक चुनावती है कॉंग्रिस के ल खाता रख है कालिकरभों के मात्यम से अपनी क्रियाटिविटी जो भार्टी ने पार्टी के पार्टी की इस बेगता है से भारत आज विश्व में मजबूस राष्ट के रूप में खड़ा हुआ, नेद्रत करते करते के रूप में खड़ा हुआ, उसकी स्विकारता है, वहीं ये चुनाव जो है, वो इसकीम वर्सिस स्कैम्स का है, ये प्रधामंती नरेद मोदी जी की जो जंतर लेंकानी, करीब क लेंकारी यूजनाए हैं, जो स्कीम से उसकी स्विकारता है, उसको लेकर जंता हमको लगाता राश्रिवात देरी, और वहीं है आप देखिए, कॉंग्रेस पार्टी लगाता स्कैम्स करती आई है, और स्कैम्स करने वालों के साथ आज भी खड़ी दिखाई दिए है, जो न चुनोती कॉंग्रेस पार्टी के लिए, कॉंग्रेस पार्टी आजज बिरोधी हो गई है, राश्र बिरोधी लीतियों के साथ खड़ी हुई है, राम बिरोधी है, और तो और राम मंतर जब बंद्रा स्कार करते हैं, लोगें जो 2019 के अलेक्शन में एक सीट जो बीजेपी नहीं जीत पाई थी, वो थी चिन्वाडा, यहां पर क्या कोई काट बीजेपी की तरफ से निकाला गया है क्या, विवेक बंद्री साहु कितना कमाल करेंगे? किला कहा जाता, वो डहनी की तरफ पड़ गया, उनके तमाम समर तक वार्तियंदा पार्टी का हाथ काम चुके हैं, या अन्य दल में जा चुके हैं, आज कमलाज जी अकेले खड़े हुई, क्योंकि जीतू पड़वारी जी की जो मंचा थी, कि मद्रदेश के कमलाज जी को ब अबनाज जी, जो मिलन भार्गर की कहरे हैं, कि कबलात कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं, एक मजबूत नेत्रित्व, एक बड़ा चहरा, और क्या इसी वज़ा से इन 6 सीटों पर भी बात अटकी हुई है, कि अनुभवी को दिया जाए, या युवाओं को दिया जाए, या जातिगत समिकरंट साधा जाए, एक सीट पार कॉंग्रिस में 3-3, 2-2, 4-4 नावों पर चर्चा हो रहे हैं, इतना कंफ्यूजन? किसानों के लिए जिस तरीके से इन ने बोला कि हम MSP देंगे 31-27 की धान और गेहुं पर वो नहीं दी, विरोज़गार युवा, यहाँ पर जिस तरीके से रजिस्टर्ट विरोज़गार युवा, पचास लाग से जादा मत्रपदेश में, उनको ठगने का काम किया, कहा गय कि 3-4 लाग पत भरेंगे, तो जनता जो है मत्रपदेश की चाहे युवा हो, चाहे महिला हो, सभी लोग तरस्ते इस सरकार से, क्योंकि यह सरकार सिर्फ तानाशाही कर रही है, इसको सिर्फ जे भरने से मतलब है, जनता के टैक्स की छोरी जिस तरीके से कर रही है, यह बातो हैं, वो इनके खोकले हैं, कमला के लेक्षिंस में नजर आएंगे क्या, अभिनाव जी, कमला जी बिल्कुल आप देख रहे होंगे, कमला जी चंदवाडा में एक्टिव है, प्रदेश की राजनीती में, सिर्फ चंदवाडा में, आफिक चंदवाडा के बाहर भी, मुद्नों से भागते रहना, मुद्नों की बात ना करना, बेरोजगार युवाओं की बाति लएक्टा करना, करमचारीों की तर्का नेहीं बैट रही है, उसकी बात नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ अपना गुड़गान करना. मिलिन जी को आप याद कर रहे थे मेरा सवाल यह कि प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ब्रैंड अम्बासडर है भारती जनता पार्टी के हर जगा वो चुनाओं के पहले नजर आते हैं और सभाई करते हैं जैसे कि आप गारेंटी का जिक्र कर रहे थे उस गारेंटी की भी बा चहरा जिसके नेट्रित्व में यह चुनाओं हम देखें देखें देखिए अप्रधार मत्री नरेंद्र मोदी जी के पर यह चुनाओं कर देखा ही हमने इसका असर क्या आपको लग रहा है मध्यप्रधेश पर लुकसवा चुनाओं पर होगा अंकिता जी यह चुनाओं जो है यह राष्ट विरूधी ताक्तों और राष्ट वादियों के पर यह आप समझें यह चुनाओं कोई सामान ने चुनाओं नहीं यह कॉंगरेस पार्टी के दुर्गती आप जी किस प्रकार से नेताओं के साथ खड़े हुए बे मंज से कॉंगरेस का नेता चुनाओ लगना चाहा है आप उन्हें कोजे से मि मंध्य प्रदेश में उप्रत्याशी नहीं मिल रहे थे कुझे सिखी तो फुले में को चुनाओं लड़ूगा वाई मेरा थाई साल अभी राजस्वा का बचा है तो क्यूंकि दोजार पीट में जब मंध्य प्रदेशी चंता ने मिस्टर पंटर डारी को नकारा था उन्हें दस साल सन्यास ले लिया था और दस साल बढ़ सुनिया जी और रावजी के दर्वार ने चुनाओं लड़ाया जरूर है लेकिन प्रेमान से लड़ रहे हैं क्योंकि हारता है जो अंदर खानी की बात में बताओं मैं जी तो पटवारी पे भी आऊंगे भी आप रुख जाई अभी जी बोलिए देखिए मैं इतना कहना चाहूंगा सुई वही वही घूम रही है मैं आपसे बार-बार कह रहा हूं न्यूज 18 चैनल के वीवर्स भी देख रहे होंगे कि मैं जंता के मुद्दों की बात कर रहा हूं कि कब रोजगार दिया जाएगा कब किसानों को MSP दी जाएगी कब करेंगे कब सिलेंडर सफथा होगा कब कब गैस के दाम कम करेंगे कब रोजगार देंगे इन बातों की बात ना करता रही है कि आपने की आपने तमाम बाते कर दे लेकिन क्या आपके नेता इन चीजों को उठा रही है क्या अभिनव जी यह बताइए क्या क्या आपने दिख्विजे सिंग जी कि कल की प्रेस कॉंफरस देखी थी आपने देखा होगा कबनाप जी लगातार वही बात बोलते हैं अभिनाट जी जिन मुदों को आप जिना रहे हैं जिन मुदों को आप जिक्र करते हैं अभिनाट जी विधान सभा चुनाओं में नतीजे क्या ऐसे आते बंतर परदेश में आज भी 40 वोट कॉंगरेस पार्टी को मिला और 41 परसेंट भाजपा को यह एहंकार दम की बात नहीं है जनता हमारे साथ आप से जूटे आगले लेहाँ वाई लेकिन आप करनाटट में देखी 40 वोट को इस तवारा चाहा जाए बात कर दोए आपकी शतिती शाब नहीं रहाए प्रदेश किला रहे लेकिनता है हो सभी है वो सबके सामने आं से के इनरी चुनाव सभीत ही कॉर्श की और पिसको चुनाम रणआ है नहीं रणआ है दिगबिजे सिंग जी सामने आया कांतिलाल भूरिया जी सीनिया लीड़ है लेकिन जीतु पड़वारी का खरनाम आएगा तो इन छे लिस्ट में नाम जाएगा वो प्रदेश अत्रश है उन पर संगठन का जिम्मेदारी है चुनाम लड़ाने की जिम्मेदारी है तो यह इशू देखिए हर बार इशू को घुवाया जा रहा है हम बात कर रहे हैं मुद हमेशा विपक्ष किये शिकायत होती है कि हमें बोलने का मौका नहीं दिया जाता तो आप यह नोटिस कर रहे होंगे कि मैं आपको बोलने दे रही हूं अभीरा जी में दोबार आपके पास आऊँगे विलन जी सवाल ये कि 10 साल के लिए सवाल उठाये जा रहे हैं कि 10 साल में किया क्या गया क्या दस साल का लेका जोखा लेकर बीजेपी जाने वाली है जनता के बीच में बिलकुल अंकिता जी हम अपनी जरीब कल्ला कारी योजनाओं को लेकर जा रहे हैं हम ने चस्प्रकार से दे भरष्टाचार को अटाने के लिए जनता को सीधे और योजनाओ का लाव गिना लेकिने प्रिदेश में आक पत्त्या कर देंडिया ये पाचास नो को घर दिया हमने सिलिंडर जैसी बूलबु सुविधा कराई मैलाओं को जो कहीं न कहीं उनको मजबूत करती है हमने नर्जल योधक योजना के मातल से घरगा चल पहुचाया हमने जिन तरह के से आप देखिए कि देश में इंफर्स्ट्रक्टर में अब बूद पूर्व परि अब आप देखिए कि न रहा है मेरा सवाल यह है कि कॉंग्रेस के लिस्ट में सिर्फ एक महिला आप तक नजर आई है अभी आने वाले आठ टिकेट साथ टिकेट और उस पे आपको महिला है और देखने को मिलेगी लेकिन बस एक चोटी सी बात अलशी का जी कहना चाहूँगा कि यह जिस तरीके से मुद्धों को वटकाने के लिए बाते कर रहे हैं कि यह योजड़ों पर कहा साथ पाते हैं आप इस बार 29 में से ठीक है इस बार दावा यही किया जा रहा है कि अच्छी खासी सीटे आएंगी लेकिन मेरा सवाल यह है कि टार्गेट कितना होगा इस बार कॉंग्रेस का भिनव जी आप बोलते हैं इंडिया गट बंदन ए पूरे देश में देखिए यह साउथ में आप बोलते हैं इंडिया गट बंदन A stands for Alliance only अरे मैं आपको बद्रबदेश में कॉंग्रेस की सिती बता रहा हूँ आपको 20 से 22 सीटे हम जीतेंगे जनता हमारे साथ है 40 परसेंट ओड मिला है विदान समा चुनाव में हमें आप देख लीजिए चारों तरफ इनके बास कहने के लिए कुछ नहीं है करने के लिए कुछ नहीं है इनकी बता रही इंडी गड़ बड़ता है यह सब्सक्राइब करके मोदी करके मोदी का भी रांप रामाइट की जिक्ष्टरी में जगा आज आज दिस्टेश के प्रदान मंतरी की आपी परसाब में आ गई क्या लग रहा है वो महाकौशल का एरिया जहाँ पर विधानसभा चुनाओ में बीजेपी ने बहतर प्रदर्शन दिया था क्या इस बार लोगसभा चुनाओ में भी यही देखने को मिलेगा मिलन जी इंतिकर जी आपको प्रशन नहीं आया प्रसे करिए चैनता ले अपना विश्वार करने जा रहा है वह इसीर शपने को साकार करने की तरफ जा रहा है बेक्सित में बेक्सित रास्तों में बिरिसीन मंतिपरदेश का या सवह हमार प्रवंदन के मातन से प्रतिशत बड़ाई के हम अपने रशनातफ़ चारीत्रों के मातन से आगे बढ़ रहे हैं इस बार एक ट्रेंड जो चला वो यह कि कई युवाओं को मौका दिया गया है और उमिद्वार भी काई उबाओं को बनाया गया है और बहुत सा ऐसे नेता जिनकी एज पचास साल से कम है उन्हें मौका दिया गया है कॉंग्रेस की तरफ से भी यही देखा गया जो लिस्ट जारी हुई है जिसमें की 50 साल से भी कम उमर के नेताओं को बहुत जादा बौका दिया गया है अभिराव जी समझ गए है क्या स्ट्रेजी क्या है हम जो बात करते हैं हम सिर्फ शिक्षा की बात करते हैं स्वास्त की बात करते हैं हम जाते हैं मैडम की जब हम गाड़ी से निकलते हैं तो छोटे-छोटे बच्चे जब भीग बांगते हुए दिखते हैं तो हमें वह विकास दिखता है इनका की 20-20-20-70 सरकार है और बच्चों के भविश्की है क्या बात करेंगे ये सिर्फ और बात करते हैं चंडे की अपनी चल जाएगा तारिकों का एलान हो ही गया है उमिद्वारों के भी नाम अब सामने आ रहे हैं वो 6 सीटे कॉंग्रिस की जिस पर अभी तक उमिद्वारों का एलान नहीं हुआ है हमें भी इंतजार होगा कि उस सीट से कौन होगा उमिद्वार बहुत शुक्रिया आप दो